शमन्द वेरोल शरीर हम देखे आग एक वस्त अनूप दिखाए गुरु गोविंद गोविंद गुरु है नानक पेद न पाई हो वै शिफत खशम दी नूर अर्शों कुर्शों चट्टिये उद डिठे सचे पात शाहाव मल जनम जनम दी कटिये शतनाब वाहि गुरु साहिब दीयो पंच परवान पंच परधान पंचे पावेह दर गैमान पंच परवान पंच परधान पंचे पावेह दर गैमान पंचे सुह दर राजहान पंचा का गुर एक त्यान जे को कह करें विचार करते कै करने नहीं सुमार जे को कह करें विचार करते कै करने नहीं सुमार वाहि गुरु जी का खाल सा वाहि गुरु जी की फते सत्गरु गरीब नवाज लोग पर लोग दे रख्यक दसां पाजशाहियां दी जोत शिरी गुरु गरंट सहब जी दे पावन पुवित्र दरवार विच दूर नेड़तों उदम करके आप जी पहुंचे हो हजूर दे चरना विच नमशकार करके इस सवेर नू इस दिन नू आप जी ने सफल कीता है अज़ दी जो पौड़ी जब जी सहब दी लड़ी बार ब्याख्या विच आप जी ने सर्बन कीते हन बचन सौल में पौड़ी दा पहला हिसा है जिस विच गुरु नानक देव सचे पात्षा जी पंच परवान लोकां दी गल कर रहे हैं पंच दा अर्थ है चुणेया होया परवान दा अर्थ है जिसनों परवान कर लिया गया है पंच शबद कई बारी तन गुरु गरन सहब जी दी बानी विच आया है पिशलियां पंद्रा पवडियां विच जेड़े गुरु नानक देव सचे पात्षा जी ने कुझ पाट सन उपड़ाए हन कुझ लेसन सिखाए हन जदों कुई मनुख उना दी विद्या नुपड़दा है अराम तो ले के थोड़ा जया नजर मारिये गल शुरु किती एक उवग कार तो ताह जिसने एक उवग कार आब आज ठीक निया दी एक उजा दे ठीक रा दे एक उवग कार तो गल शुरु किती ते अरंबता विच बचन कीता कि चूटदी कंद केमें तटे के वो कूड़े तुटे पाल फिरोदे वास्ते यतन दसे चार मानदा पवितर होना यह मैं सिर्फ ए दोरा रहां के पिछले पंदरा दिना विच जेड़े विचार चल रहे सन आज पंदरवी पौड़ी नू लंग के उना दी प्राप्ती बाले मनोख दा बरनन कीता गया है जिनने पिछले पंदरा पौड़ी यां वेच दिते होई लेसन नू सबक नू सिख्या नू अपनी जिंदगी वेच कमाया है ओ आज सौल मी पौड़ी दे अरामब वेच ओदी जिंदगी शुरू हों दी है पंच परवान चुणिया होया मनोख तान जिसने पहला मानदियां चार साध नमा कीतियां के माननू पवितर करना है सोच है सोच ना हो बई फिर माननू चुप करणा है चुप करन दी गाल चलिए पहली पौड़ी वेच फिर मानदी तृष्णा नू खत्म करना है जिना ने रम्बतों सुने उना नू सब चेते आवेगा फिर मानदी स्यानप नू खत्म करना है जिनने चार कम कीते फिर उस सच्यारा बनवासते तुरपे आते उदे कूड़ दी कांद टुट गई पहली पवड़ी से फिर उने सजे सजे हुकम नू पैचान लेया हुकम रजाई चलना नान कलिखेया नाल हुन उनू गाउन दी जाच आई सुनन दी जाच आगई त्यांद लाउन दी जाच आगई फिर जिनना ने सुनेया चंगी तरह ओदे तुआ के मनन दीया चार पवड़ियां मी आप जी ने सर्वन की तीया हन ये सारा कुछ जिनने चंगी तरह कर लेया सुन लेया मन लेया कमाया जिन्दगी दे अंदर ता सब कुछ जिड़ा मनुख पार हो गया है सारे आँ वास्ते सत्कुरू ने सारे वास्ते एक अला कहिया ने उपदेश चंग वरना को संजा जिनने में लोक ने उपदेश सारे वास्ते है जिमें एक कलास दे अंदर सो ब दियार थी होंदा है ते जदों टीचर उना नू अध्यापक पड़ूंदा है ता वो सारे आनू इकठा ही पड़ूंदा है किसे विच विद्करा नहीं करदा किसे नू काटवद नहीं पड़ूंदा कि ए विद्यारती मेरा निजी है क्योंकि उने ता लेसन नू बुलना है सारे आने सुनना है सारे वास्ती कलास रूम है सारे सुनने पर एक गल याद रखना कि एक साड़ पड़ूंदों बाद उनना विचों सो विचों दो चार विद्यारती ऐसे हुंदे ने जिनना नू कोज रैंक दिते जांदे ने के ए पहले नंबर ते दूसरे ते तीसरे ते आया है सारे आनू नू नहीं मिलदा हूँ एसे तरह गुरू नानक सहीब दे कार दे अंदर उपदेश ता है चाहूं वरना नू सांजा कोई शक नहीं और सारे जीव एको जाईने सरीर कता उरते पांच ततांदा सारे यांदे सरीर बढ़े है पर जदो उपदेश सारी लुकाई नू दिता जानदा है सारे लुकाई नू दिता जानदा ते सारे योग नहीं हुन्दे कि उस उपदेश नूँ सारे पूरी तरह कमा लें सारे य। श्रम याज ते उवेस दी गल नहीं हुन्दे क् возмן हुए हुए लजीवन जढ़ा सब्सक्राइए ए पहामेश ही कहीने है । पुरु सहीब ने जात पाद दा भी खंडन कीता है, यह भी क्या है कि सारे बंदे एको जह ने, एको जह पंज ततांदे साडे सरीर बढ़ेंगे, स्वास लेने हैं, वो भी सारी आंदा एको जह है, सब कुछ खाना पीना, पर एक गल पकी है, भी बार ला सारा कुछ एको जह अ अंदर ला एको जया नहीं है उदे विच बड़ा फर्क है ओ जिने जिने किसे दी योगता कह लिए जहां गुरू दी किर्पा कही है उस हिसाब नाड इस तर्थी दे अर्बान लोकां दे विच्छों बहुते आम लोक ने ते थोड़े जाए खास लोक ने बहुते आम लोक थोड़े जाए खास जिड़े चुणे जाए जाए ने संसार दे विच्छ भी ये ना विच्छ कोई खासियत है कोई विशेशता है जिमें आज गुरू जी ने किया कि पंच पंच दा मतलब ने जिड़े चुणे होए लोक ने ता ओ जिड़े लोक उपदेशता सारे लोका नू मिलदा है पर चुणे होए पूरे सिरेत गए होए थोड़े जाए लोक हों दे कोटन मैं नान कोऊ नारायन जेह चीत मैं उदारन देया जिमें आपकेनिया पिंड विच शेर दे विच अमली बहुत ने त्यान देओ गुरू साहिब ने उदारना देतीया अमल बारे गुरबानी विच अमली बहुत ने कोई होन के हजार दे करीब बड़े शेरां विच जाजादे भी हो सकते जेड़े नशा कर देने उनना दी गिंतीता बड़ी है पर बदनाम अमली जेड़े ने उदो दो चारी ने जेड़े इनना नशा खान दे किसे मोड़ते डिगे होंदे उँ मशूर हो जान दे उनना नू समाज चुण लेंदा उनना दा नाम लोका दी जबान ते चाड़ जान दा भी नशाता बहुत लोग खान देने पर एजड़े डिगे होए ने जहां बदनाम अमली ने जहां जिनने इस जेड़े लोग का सुर्खियां में चागए चुण ले समाज ने भी चुणे होए अमली इसे तरह चूटे लोग ते बड़े ने थोड़ा थोड़ा चूटता सारी बोल दे पर आपका कहने अब ये आदमी दा विश्वास ना करना मन्या होया चूटा है चुणे होया जहां कहने अभी मन्या होया बेईमान मन्या होया तोखे बाज चुणे होया है इसे तरह तरमदी लोग विच थोड़ा थोड़ा तरमदे सारी लोग कमांदेने पर बदनाम तरमदी थोड़े जहांदेने जिड़े तरमद विच अपना जीवन बलिदान कर दे दे जिनना बा गए उसनो इना उना ने ओदे नाड साज पा ले के होनो गाफल जाए हो गए संसार वनो जना नो गुर्बाणी ने क्या है एतो गाल शुरू कीती एक पासीता होने वंदरों चूटे पैज बाहर दुनिया अंदर फैल एक लोग उने जना विच दुनिया दे विच जना दी फल आवट बड़ी है बड़े लोग जान दे उना नो इस तरह दा टंग तरीका इस तरह दा प्रापू गंड़ा उना कुछ होन दा है कि बहुते लोग उना नो जान दे फैल दा मतलु फैलाव उन्दा है अंदरों चूटे पैज बार आओ जी जाओ जी दी गल उना नो बड़ी सुनी तरह हों दी बड़ी चंगी तरह कवर कर लें दे समाज उस समाज विच कामयब भी हो जान दे जादी पीड कठी करन लई जादे लोका नाल सबंद जोडन वासते दुनिया अंदर फैल हुन अर्चन ए है मुसीबत ए है कि जेड़ा बंदा संसार विच कामयब हो भी जाए तार्मिक ताउरते बारों कामयब हो भी जाए जरूरी नहीं कि वो अंदरों में कामयब होया होगे सत्कुना ने क्या अट सठ तीरत जे नावे हैं उत्रें नाही मैल दुझे पासे ओ लोक जिन पट अंदर बाहर गुदर ते पले संसार तिन नहों लगा रब सेती देखने विचार रंग हसें रंग रोमें चुप भी कर जाएं जिमें एक निशाई पंगदा है जो कुछ करन लगे हो करिये जानदा है उन्हों परवा नहीं रहें दी काउन बेख रहा है तां ओ आदमी बदनाम हो जानदा है के पंगड है बिलकुल तां इस तरह ओ गुरु सहब ने उदारन दिती के तरमते सारे लोग कमारे ने एक तो लेके सारी थोड़ा थोड़ा तरमता है ही सारे यांदे अंदर चलो होर ना बंदा गुरु को लाए है ते आकर हारे को बंदे नू अनांदकार जिकराओं ली ते गुरु सहब नू मत्था टेकने पहिंदा है नौ भी तां ही साही तरमता जहां किसे दी अंतिमर दास होवे ओदों ता कहनी पहिंदा भी नू थांदे आज इस सारी उमर पहुमे गुर्दवारे ना आया होवे थोड़ा जाते है ता अर्मिक पर उस तरमते ता कोई अर्थ नहीं जिमें बदल है सूरज चड़या अकाश दे विच साफ है अकाश नल्ट की जाए ओधी जिंदगी विच तरम दी छां आजाए सारा जीवन ओदा तरम दे नाल बलेटिया जाए उनू के ने पंच परवान पूरा हो गया व्यक्तितार्मिक बन गया ता जिन्ना नू गुरु सहभ ने पंच परवान किया किर्पा सारें ते इकोजी किती एक ब नहीं प्रब तुद्धों खाली को नहीं पर किसे कुड़ थोड़ी किसे कुड़ जादी क्यों सारें नू इकोजी देंदा है जदो कुबीर सहभ जी चुने परमात्मा ने पंच बने हो ता ओदो कुबीर सहभ दे नाल जिन्ने भी बंदे बनारस दे अंदर सन जेडी मिली है कबीर नू मी मिली पर सारे कबीर नहीं बने कबीर सिर्फ चुने रवदास चुनले पंच बनाले परमात्मा ने ओदी लोड सी सारें नू इकोजी दात बक्षिश करदा है इकोजी किर्पा बक्षिश करदा है पर मिल दी उना नू जिन्ना दे अंदर ओ लैन दी समरत हो जान दिए इस करके कहिं देने गुरू पूरा भी होवे शेख अधूरा होवे ते कम नहीं चलदा पूरा होवे गुरू सिख होवे अदूरा कम नहीं चलदा पूरी गल नहीं बन दी कभीर साचा सत्कुर क्या करे जो सिखा मैं चूक जे उदे विच कमी है उने थे जिड़ा सिख नू पूरे करन दी गल मैं कहरे है उदे मतलबे ने भी सिख पूरा बन गया जीवन विच सिख दे पूरे उन दे अर्थ होरने ते गुरू दे पूरे उन दे अर्थ होरने गुरू दे पूरे अर्थ होन दा मतलबे रबनल बिलकुल जोड पूरा ग्यान जे दे कुल गुरू पूरा ओ हुन दा जे दे कुल पूरा ग्यान है सिख पूरा ओ हुंदा है जिदे कुड़ पूराई अग्यान है त्यान देओ ये ते पूरे ओन दे मतलब एवी अर्थ निकल लगे विजे गुरु कुड़ पूराई सिख आ गया ते फिर उदा कामी खत्मों ने गुरु कुड़ लेनी की ये पूरा दे हो गया तक गुरु दे पूरे दे अर्थ ने सत्कुरु दे पूरे दे अर्थ ए के जड़ा रब वरगई हो गया जन्नों वेक के पलेख़ा पहज़े भी ये गुरु है के रब है ओ है पूरा गुरु ते सिख पूरा कउण है ये थे सिख दे पूरा होन दा मतलब ए नहीं के ओ पौँच गया है नहीं सिख पूरा ओ है जड़ा बहुत वड़ा अगयानी होवे बहुत वड़ा मुरक होवे जड़ा ए मन लाए मेनू कुछ नहीं होन दा मेरे पले कक भी नहीं मेरे विच कोई गुण नहीं है मैं कुछ भी नहीं कर सकता उनके ने पूरा सिखाया है जेड़ा एक यंतर बन जाए अपने गुरू दा जेवें आवाजा गुरू के सिंग बजाओं दे कीरतन कर दे इस तरह दा जीवन बन जाए सिख दा कि ओ एक यंतर बनके एक साज बनके अपने गुरू दे सामने बैठ जाए और कवे के जिद्रों तू बजाओं ना है बजाओं ना है मेरी कोई अपनी मरजी नहीं है तेरी मरजी तू सारंग गौना है ते सारंग गाला है सोर्थ ते तारह दबाणिया ने सोर्थ राग गाला है जे बसंत कोणा है ते बसंत कदी हर्मोनियमने कया भी मैं ए राग नहीं कोणा उन्हों ते पदा बनी वचारे नू बेज़डा उते बइछा ने वजाग पड़ा देना है सिखनों की पदा हो दी जिन्दगी विच की होना है ते गुरू जाने उन्हें की करना है उन्हों के इन्देने पूरा सिख है जिदा आपना जीवन कोई ने गुरू नानक देव जी दी जिन्दगी दे अंदर भी पाई लेना जी आए सान ता उना नू उना इस खा देता भी इस तरह वज़ना जिमें गुरू ने बज़वने इसलिए पूरे सिख दी निशानी की जिड़ा आप नहीं वज़दा जिन्नों गुरू बज़वनदा है ओ साज ओ जीवन जिड़ा अपने आप आप नहीं तुरदा जिन्ने सारी रा अपने गुरू नो दे देता तू जिमें कराउना है मेरे हर जीओ सब को तेरे बस असा जोर नहीं जे किछ कर हम साकें जे उपावे ते मैं बख्ष कोई जोर नहीं चलता कोई हीमत नहीं ता पूरे सिक दे अर्थ कोई बहुता ग्यानवान नहीं एस अनुप लेखा पह गया ताँ ही ते सिखी विच वादा नहीं हो रहा है ग्यान में कल बेंती कीती सी के एना दो दहाकियां दे विच ग्यान ते साधी कौम को बढ़ा आया है इना लिट्रेचर ते कदी पिछे बंडे नहीं गया पांच सो साल चाती मार के देख लो इने कैम पता कदे लाए नहीं गये इने ता समागम कदे हुए भी नहीं इना ता कदी पढ़ाए नहीं गया लोकानू तर्म बारे पर एक सुवाल खड़ा हुँदा है कि इना सालाम विच बंदे तर्म तो दूर क्यों चले गए इने इदा कार्ण की बढ़ाए क्योंकि आसी सिखी दे अर्थ गल्ट कड़ ले सिखी दा अर्थ संसार दा ग्यान सिखना नहीं सिखी दा अर्थ संसार दा ग्यान चड़ना है सिखी दा अर्थ कोछ बनना नहीं हुनदा सिखी दा अर्थ अपने आपनों मिटाउना हुनदा है खत्म करना हुनदा है असी सोचिया सिख लवागे उते कम गुरु दा असी सिखना जान लेना ग्यान होना ता गुरु साहभ ने बड़ा जान ले है साधे गुरु साहभ दे कोड ता अनुगुरु गरंज साहभ जी दे अंदर पांच छेसो साल ता तजर्बा है ते सनोर तजर्बे करंदी की लोड़ पैगे सन ग्यारांसो तो लेके भगद जैयदेव जी फरीद जी ग्यारां सु सत्र विच ता ए बारमी सदी तेरमी सदी चौदमी पंदरमी सौडमी सदी सौड़ां सो पन्यतर विच शहाद होई गुरू तेग बाहदर सहीब जी दी जदो गुरू गरंस सहीब जी दे अंतले सलोक उचारे गए ता ए पंचसो साल तक गुरू सहीब ने तजर्बे कर लेने पूरे हुनता हुना नू करंदी लोड ने रह गई हुनता हुना बारे खोज करंदी लोड ने हुनता लोड है उनना तजर्बे आनू जिंदगी वेच टालन दी पर असी क्या भी गुरू सहीब ने जेड़े तजर्बे कीते साना सी मुड तो फिर शुरू करने ने आई गलती हुई सड़े कुणू जेड़े काम गुरू सहीब ने कीते हुँ सेख ने करने शुरू कर देता शेख तजर्बे ने करदा शेख एक दम फैसला करदा भी गुर तुने क्या हमानु मान नहीं लेना है। होण सोचन ही लोड नहीं। फुरमान तेरा शिरे ऊपर, फिर ना करत विचार। जदू हुकम ही मिल गया फिर विचार का दी करने। उकम वे चैऊना, जो को जो उने क्या उसे आ करी जाना, बिल्कुल एक एक इंचते उसे तरह करना फुर्मान तेरा शिरह उपर फिर ना करत विचार तुहीं दरिया तुहीं करिया तुझे ते निस्तार ते सत्कुरू ने की समझाया कहन लगे बंदे बंदगी एक तियार तेरा कम बंदगी करना है तेरा कम उन्हों याद करना है साहिब रोस तरो के प्यार तेरा रब तेनू प्यार करे जान तेनू गुसे होगे तू बंदगी करनी है इते अर्थ एही बने ना के बंदे बंदगी इक्तियार साहिब जिदी तू बंदगी करने है रोस तरो रोस्दा मतलब गुसे होना ओ तेनू चिड़क भी देवे कड़ भी देवे ठेड़े मार दे कवे तूं कुछ नहीं करना दोड़ जा साहिब रोस्तरों के प्यार किमेदी जिंदगी होवेगी हो जिदे विच कोई वापसी उमीद ही नहीं किती जान दी के मेरे गाल विच शुरूपा पैएगा के नहीं ता मेरे गाल विच हार पैएगा के नहीं मैं कर रहे हैं कोई उमीद नहीं हसी तां गुर्दवारे विच भी इस वास्ते हों दे मैं हरान हो गया भी शुरूपे देन लग गया परबंद कानू बड़ी चिंता वापरजान दी है जption शुरोपचे देने होंदिना किसी समाघ में चुछ भी दो चार बंदे कम जाधा कर दे तो एक जना कहींदा शुरोपे दे दे दी दूसरा कहींदा ना शुरोपा नहें दे ना क्यों क्योंकि जे दो जणे या नूं दे देता बाकी दे लड़न गे शोपा के उने मिले आ यानि के बंदा गुर्दवारे मत्हा तेकन दा भी शोपा मंग रहे है कि मैं गुर्दवारे आया मेनू स्प१ा देओ मेनू सनमान चाहिदा ते गुरू ते कहिं दे ने ते नू मार के भी कड़ दे ता भी तू प्रवाना करी गुरू दा पला ना छड़ी फिर सिखी दे अर्थ की होई जे मार कड़ हैं भी ते आई शुरूपा मिले प्रवान भी कर ले ना भी ना करी ना करना भी हंकार बन जाएगा मैं नहीं लेंदा मैं नहीं शक्दा लंगर गुर्द्वारे दा मेरे कर सब कुछ है गल फिर गल तो हो गई पर जे नहीं मिले आते इई चगड़ा मेनू श्रोपा नहीं मिले आ मेनू विच नहीं ले आ गया ता ए बिरती उमीद दी जेड़ी है ओई रुकावट है सिखी नू कमाउन विच बंदा करदा कट है उमीद जादे करदा है सद्गुरा ने क्या तू करके वेख उमीद ना करी जेड़ी तेनू उमीद नहीं सी मैं तेनू ओ दे दे आँगा जो कदे तू सोचा भी नहीं सी के मेनू मिलबी सकता है जाँ तू कदे ये भी नहीं सी सोचा भी हुदा भी है के नहीं ? उवी है गुरू को ए गल बंदी भी है के नहीं जिंद गी बिच कदि तान गुरु अर्गुपेंच सैब दे जीवन दे अंदर एक सजण आया सी जानी खान है सी मुसल्मान फकीर दा चेला सी जानी खान किसे फकीर कुड कई साल रिया तान बड़ी उने सेवा कीती जानी खाने उस अपने मुर्शिद दी जिणना कु ओदे कुड है सी उने दस देता भी ए घे जिनना कु क्रा सकदा सी क्रादेता योगता होंदी हार एक किसे दी उस तो जादा होदे कुछ अधिकार नहीं होंदे ता उन्हें जिना को सकदा सी कराया पर जानी खाने सब को जदो कर लिया तो एक दिन अपने मुर्शिद सामने खड़ा होके कहन लगा कहन दा मेरी तसली नहीं होई मैं अगे होर जाना चाओना ता ओ इमानदार मुर्शिद सी जेता कोई होर उन्दा तो खा देंदा यो ती बिठा लेंदा ओ स्याना सी उन्हें एक बचन किया कहन लगा जिन्हें को मेरी डियोटी सी उन्हें को मैं तेरी सेवा बिच हिसा पा देता है जितों तक तेरा जीवन जा सकता सी होन मैं तेनू अगे पेज ना जे मैं पेंड़ दा डौक्टर कहीं दा तेनू शेर पेज देना उन्हें वड़े करने के इलाज तेरा होन तेनू अगे पेज देना पूते चला जा किते कैन लगे गुरू अर्गुपेंच सहब ने दरवा अमर सर दे अंदर मैं ता मुस्लमान हाँ ता गुरू नानक दे सिखी सुरूप दे विच सेवा कर रहे ने केन लगे कोई गल नहीं ओ किते किते बार भी कम कर लें देने ता जानी खान तुर पया चला गया अगे तान गुरू अर्गुपेंच सहब सचे पादशाजी दा दरवार सजया हुए है संकता बैठियाने कीलतन हो रहे है ये विचारा मुस्लमान सी नमा नमा गया फुड़ा जा डरया भी पता नहीं अंदर जान देनगे के नहीं किसे तरह चला गया कीरतन दी समापती होन लगी अंदर नम शकार कीती बैठ गया सत्गुरु गुरु अर्गुपेंच सहब बैठे सन समापती होगी हजूर ने वेख्या कोई नमा आदमी आया नेडे बुलाया पुछया कितों आये नाम की है कैन लगा जी मेनो पेज़े है किसे ने तो अडे कोड की करनवास ते तेरा नाम की कैन लगे जानी दसो की कम है ते जानी खानी बचन कीता कैन लगे जानी को जानी मिला दो इते आस विच इस तरह लिख्या है केडे जानी नू मिलना चांदा कैन लगा इस जानी दे विच ते बार ले जानी विच जड़ा फरक है ना उनु कट देओ तुसी दुआदा मिलाब करा देओ सत्कुरा ने वेख लेया भी ये बंदा हीमत वाड़ा बहुत है जल्दी काम यब होना चांदा है सारे आदमी एको जैने हैं उन्दे कोड खड़े सन दो सिख कैन लगे नू तका मार के बार कड़ देओ तके मारो इस नू बार वगाओ खिचके सुन कोई नमी तो नमी जड़ी कसवटी गुरु सहब जीवन दे विच पहूंदे जड़ी पहला नहीं होंदी न具 हमतियांता हुंदे यो ना जड़ा पहला ना वेख्या गया होए जड़ा question paper पहले लिक हो गया ओ question paper ही का दा रेया जड़ी कसवटी पहले लोखा आते लगी ओ साड़े कम के वे आ सकती है नमी उनी चाहिए दी कूई वो ताँ पहला सिखी होई है ना फलाने नू इस तरह गुरु सहीब ने किरपा की ती से ताँ सिखा नू क्या के इनू तके मार के बार कट दे उदर बार बेचो वेखन वाले भी सोच दे उनके गुरु सहीब बड़े निरदेई हो इने जेड़े कोड सिख खड़े सानू उनना फड़ेया बावातों क्योंकि ए उधे हो जाओ कम ते सिख बाउत जल्दी मान देना किसे नू तके मारने होनू बस मौकई बड़े मुशकल नल बन दाए हो जाओ उन्हाने फड़िया खिचके बार तके मारे बार कड़ दिता दर्वाजे अगे बैठ गया यह उस चीज दी व्याकिया है के साहिब रोस तरो के प्यार गुरू तेनू प्यार करे के गुसे होए दुआ हालता दे विच बंदे बंदगी एक तियार बार दर्वाजे दे अगे बैठ गया ते समापती तो बाद तानगुरू अर्गुमेंस है बार निकले वेखिया फिर ओ थे चंकड़ा मार के बैठा है अब आज एको आ रही है जानी को जानी मिला दो साथकुरा ने कहाए नू कंद विच चिन देओ चमापा से दे कंद मार देओ जिते बैठा है पर ओ फिर भी हिलिया नहीं फिर आ गया हजूर दे चरना में चो दो तिन दिना बाद फिर साथकुरू ने अखीर ली गल कही कहन लगे जे तुँ जानी नू मिलना चाउना ना ज जा दोड के समणे द्रिया है एक मीलते पिचे नहीं विखना दोड़ के जा ते उस द्रिया हादे विच चाल मार दे इसहड़ा हुकम है बस कैन दी देर सी कैन दी देर सी दोड पी आ जाने खान द्रियावल दोडी जानता है एक सिख नो क्या कोड़े ते चड़के दा पिछा कर उनाचर नहीं रोकना जिनाचर दर्याव इच छाल मारन दे बिलकुल नेडे ना आजाए बिलकुल मारन लगे ते ओधो रोकना है ओधे तो पहला रोकना नहीं यह आखरी कसवटी सी एक कुछ सुखी जिदात नहीं जिन्हों सी लबना चौने आ जीवन दी बाजी लान दा विशा है क्योंकि प्राप्ती बड़ी बड़ी जदो नेडे गया सिखने एको केर लिया फड़ लिया वे क्यों छाड मारना कहने लगे मेरे गुरू दा हुकम है इन्हा अपने आपनों कोई मारन वास्ते राजी हो जाए ते उस सिखने क्या भी जेडे गुरू दा तेनु उकमे ना भी तूं द्रयावे चाल मारनी है उसे गुरू दा मेनु उकमे भी तेनु चाल नहीं मारन देनी इस करके मैं नहीं ते नुछाड मारन दियांगा वापस लए यांदा हुन सत्गुरा ने किर्पा कीती सेरते मेर परेया हाथ रख्या अंदर रंग ला दिता अंदर ओ दे दिता जिदी कोई व्याख्या नहीं कर सकदा इना नुआ आपका कह सकने पंच परवान ने चुणे होए लोक जिनना ते परमात्मा ने गुरू ने बहुता कम कीता ता बेंती कर रहा सी अज़दा विशा पंच पंच दा मतलब गुरू सारेया नुँ एकोजी सिख्या देंदा है पर ऊपड़ंदा रहन था हुना दे विच्छों वेखता था एक केडे सिख्या केडे विदिया थी मेरी विदिया नुँ बहुता कमारए ने फिर ऊठ थोड़े जा निकलतए जा दे नहीं बहुते थे वपारी ने ता अर्मिक दुनिया दे विच बहुत आता वुपार ही चल दे ना आदमी कुछ लेंड वास्ती दोड़दा है कोई ना कोई उदा सुवारत है कोई ना कोई चौंदा है ता सत्कुरू ने बचन कीता कहन लगे कोट मदे को विरला सेवक रब वास्ते कोई विरला आउंदा है रब कोड़ों कोज लेंड वास्ते बहुत सारे हैंदे ये बड़ा फर्क है गुरू कोड़ भी गुरू नू लेंड बहुत कट लोक आउंदे गुरू कोड़ों कोज लेंड वास्ते हैंदे होर जेड़ा गुरु दे कोल होंदा गुरु नू नहीं लेना चाऊंदे पीम चांदनू एक क्या सी आगे आता तेन चीजा मंग लें या चांदनी होर पांज कला शास्तर परशादी हाथी मिले आ नहीं बड़ी लड़ाई चगड़ा होया साथकुरा ने एक बचन क्या सी कहन लगे पीम चंदा तू मेरे कुल आया है ते तेनू मेरा परशादी हाथी देश पया मैं ने देश पया कि ना तू गाफल आदमी है परशादी हाथी देश पया तेनू होता जानवर सी एक ता तेनू मैं ने देश पया तेनू हाथी देश प गुर्बानी नहीं दिसी सानु गुर्बानी की कह रही है ओदे विच की हुकम दिते गयने सानु ओ ते बंदे नू बड़ाई काट देस दा है बाकी सारा कुछ दिसी जान दा है ते आदमी नू ओई देस दा है जो को जो वेखना चांदा है दूसरी चीजों नू नजर नहीं गुरू को सारा कुछ है एक गुरू है एक गुरू को सारा कुछ है यह सी फैसला करना है भी गुरू नल सुबंद जोड़ना है कि सारे कुछ नल जोड़ना है सत्कुरा ने फिर बचन कीता कैन लगे पीम चांद तू गल्ती कर गयों कि ते मेनू कह देंदा अभी तुसी आजो मेरे कार विच ते आप प्रशादी आती ओरी ते आप इन आड़ा आजाने से इना नू ते मंगने नी सी पहना जो कोई सानू चाइदा है वो गुरू दी छाहा है जिते सत्कुरू ने जाना है उनना चीजान वो थे अपने आप यह उना पेना पर जैसी कलियां ले गए ते गुरू नू कर देती ना फिर उन चीजान जीवन विच संगल बन जानगी है दुख बन जानगी है आदमे मंगदा रहिंदा है पहला होना दी मंग करदा है ओदे वास्ते अरदासा करवंदा है जदो मिल जाने यह ने फिर कहने भी एतां बड़ा बड़ा दुख हो गया एतां बड़ा समस्या बनके जीवन दी एह दुख बन गया इसलिए सत्कुरू ने मंगण दी जाए जैसी कहन लगे जे संसार वास्ते मंगनें श्रीर वास्ते मंगनें ते जरूर मंग पर एक गल याद रखी नाड मेरी गल वी सुनी भी ये ना चीजा नू वरतना के में है केड़े तरीके नड़े ना दी वरतओं करनी ये पदारत जेड़ाय अगनी वर्गा है जो तू मंग रहे हैं ए अग दा कॉड़ा है तो किसे दे करूँ अग लेंड जाए तो पहला है सिक्खना परिदा आप सिद्धात ना पालिये जोगत उन्दी है उदी उदे तो दूरी रखनी है उन्हों किसे चीज बिच पाके लजाना है उदे तो अपने कपड़े बचाके रखने उदे तो अपना कार बचाके रखना उन्हों लजाके चुल बिच रखना हुंदा है तांकि अग बढ़ जायते सुखदाई हो वे जिन्ने पद चीज विछ पाके ले जाएए पदार था नू वर्तना के में है उना दी वर्तों के में करनी ता सारे यां दे उते जदू रहमत उन्दी है सारे नू सत्गुरु वनू बख्षा मिल दियाने पर सारे उनू जदू चंगी टंगनल कमांदे नहीं थोड़े जाए लोक उनू ठीक ठीक कमांदे ने ता जदू उन्दी योगता वद जांदी है ता फिर उप पंच बन जांदे ने परमातमा उन्दा नू चुनदा है अपना काम करनवास दे क्योंकि अकालपुर्ख वैगरू दी गलवी ता आखर उन्दा स्रीर तारियां करके पगतां करके इस्तरती ते चल पातिशाजी केंदे ने पंच परवान जदो उन्दा नू बनवंदा है त्यार करदा है फिर उन्दी पर्ख करके उन्दा नू परवानगी दे देंदा है मोर ला देंदा है कि ए जड़े स्रीर ने ए जड़े आदमी ने ए परवान हो चुके ने इन्दा नू परवानगी मि परवान गी मिल गई उखोटे नौट नहीं हन चलनवाले हन उन्हादा जीवन परवान हो चुका है परवान की मिल चुकी है ऐसे पंच परवान गुरू सह्व ने बाणी विच एक बचन कीता किसे ने स्वाल कीता असी क्योंनी परवान हंदे असी गुरू दी मौर क्यों नहीं लवा सके हुन तक हजूर ने जवाब देता है एक शबद दे अंदर शेव केंदे एह तन माया पाहया प्यारे लेतडा लब रंगाए मेरा कंत ना पावै चोलडा प्यारे क्यों तन सेजा जाए तू परवान ता नहीं क्योंकि तू अपना स्रीर दा चोला जेडा है लब तृष्णा नल रंगावै एतन माया पाहया पाहया दा अर्थे पा देनी असर पाउना स्रीर तेरा माया दी पा नल रंगावै केंवे रंगावै स्रीर दे रसा वेच जीवन डुबया हुए परवान के में हुए इहे तन माया पाहया प्यारे लीतडा लब रंगावै लब दे बबबबा शब्द है जदो तन गुरुकरण साहिब जी दे विच लब दे था अते लब व cela पाब भावैगा वदे अर्थ हुणगे मान दा लोब मान दी तरिशना जदो यथ जदो फबबा शबद अवेगा लब वेगा वदे अर्थ हुणगे स्रीर दी तरिशना स्रीर दे tie बिखम मार्ग चलना लब लोब दो में शब्द कठे आ गए एक थांते लब हुंदा है नारी लोब आ गया पहले विच बबा है दूसरे विच पबा है ताएना विच फरक की है पहले लब दे अर्थने सरीर दा लब जिमें सरीर वास्ते सहूलता लबनिया लोब करना सरीर वास चिंतन करना उनु कहें दे लोब ताए लब दो शब्द ने एतन माया पहया प्यारे लितडा लब रंगाए मेरे कंतना पावै चोलडा प्यारे इस तरह दा सरीर रबनु चंगा नहीं लगदा क्यों तान सेज़ा जाए इस तरह दे मनुख दी सेज़ते परमातमा रूपी प फिर केड़े लोग परमान हो जान दे कहें लगए हों कुरबाना जाओं तिना कहें हों कुरबाना जाओं हों कुरबाना जाओं तिना कहें लेंड जो तेरा नाओं लेंड जो तेरा नाओं तिना कहें हों सद कुरबाना जाओं अगे फिर होर रंग दी गल केती कहें दे काया रंगन जे थी है प्यारे पाया नाओ मजीट रंगन वाला जे रंगाई साहिब ऐसा रंग ना डीट आपे साजे आपे रंगे आपे नदर करे इतन कम करदा है फिर उस मनुख दे जीवन दे विच आपे साजे पहला उदे जीवन दी पान तोड करके उनू नवा बनाऊंदा है साजदा है पहला उसारी करदा है जिमें एक मकान नू बनाऊं लगया पहला इटा जोड़ियां जांदी याने उसारी किती जांदी है उनू के ने आपे साजे ऐसे गुर सिखा दे जीवन नू आप ही साजदा है जदों उना दे जीवन दे बिल्डिंग त्यार हो जाँदी या आपे रंगे फिर उना नू आपी रंग करदा है सजावट करदा है उना दे जीवन दी आपे नदर करे तो आप दृष्टी पारके उना वाल वेखदा है नानक कामन कंते पावे आपे ही रावे ऐसे लोक जेडे हन ओदे दारते परवान हो जान देने उनानू हजूर अज कहरे है पंच परवान उनानू परवान की मिल जान दी है वैसे इस बाणी दा नाम वी गुर्मखा ने जाप निशान क्या निशानी लग जानी मोर लग जानी ए रवायत गुर अनुख हर रोज नितनेम नाल जबजी सहब दी बाणी प्यार नल पढ़दा है जिननी जादे पढ़दा है ता ए जड़ी बाणी है उस गुरसिक दे जीवन दे उत्ते मोर लग जांदी है दिस दी नहीं है कोई मत्यते नहीं लिखिया जाएगा भी जबजी सहब है अद तुस ते जड़ों दे कारविच मनुख जांदा है ते ओ थे अंदर ले पासे नुख कड़ के वेखिया जांदा है केड़ियां केड़ियां निशानियां लगियां दाग दोश मूँ चले आ लाए जिमें कोई आदमी गल्द कम करके आवे न तुसी देखो किसे कालक दे कोठे ता उस दे मूनु लगी होई कालक तो पैचाने आ जांदा है कि ये बंदा के दे कालक कोड़ियां दे कोड़ों आया है कि दे हाथ लाए इसने ताई मूनु लग गया न इस तरह जीवन वेच जड़े जड़े कारज किते जांदे ने उन आदी कालक बंदे दे मूँ ते मली जांदी ता हजूर ने किया दाग दोश मूँ चलिया लाए जे में मनमुख दे मूँ ते गल्त जीवन दी कालक मली जांदी इस तरह गुर्मुख दे जीवन दे उते चंगे कमा दी जेड़ी केंदे ने के मूर लग जांदी है कबीर जी दा बचन है हम कूकर तेरे दरबार पूंकें आग गए बदन पशार पूरब जनम हम तुम्रे सेवक अब तो मिटिया ना जाई जिदे अंदर नाम दी गुर्बानी दी मूर लग जाए उन्हों भी मिटाया नहीं जा सकता तुम्रे द्वारे तुन सेज की मत है मेरे दगाई दगाई दा मतलब मूर लग गई त नो मानों के उन्हादे जीवन बेच गुरू ने शबदी मूर ला दिती ओ परवान ने उन्हादे कोल इस तरह दा सार्टिफिकेट है परवान पत्र मिल गया ओ जिते जादे ने उस करदे अंदर परवान हो जादे हजूर ने अगले बचन काय कहिं दे पंच परदान फिर शेश हो जान दे ने खास हो जान दे आम लोकाँ विच उन्हानों गिन्या ने जान दा उन्हादे उन्हादे उत्ए कोई कनून लागू ने उन्दा ऐसे भी लोग ने संसार दे अंदर जिन्ने भी जीवने सारे लेखे विच ने सारे यांदा हिसाब हुंदा है पर जेड़े पंच परवान हो गये उन्हादा कोई हिसाब नहीं करदा कोई लेखा नहीं हुना दे कागज ही नहीं हैं किसे कुल अधिकार नहीं कि उन्हानू पुछ सके भी तू की कीता जीवन दे विच इन्ही बरकत इन्ही ताकत उन्हा कुल आ जान दी ता सारी 84 लख जून लेखे विच है सिर्फ जिदे अंदर शब्द वास गया जा नाम में चलीन हो गया वो मनुख लेखे विच नहीं पंच परदान उन्हानू केंदे के परदान हो गया विशेश हो गया उन्हानू फिर परदान की वास्ते चुनिया जान दा है अगे तोरिया जान दा है अगे लाया जान दा है हैता बंदे दी ख्वैश बड़ी परदान दी आज साड़ी काउम वेच भई पहला जिन्ने होर चीजां दे नशे सन न हपानू शब्द कहें दे सा ये चौदरी है पिंडदा ये दा ये ओदा है ये ये दे वास्ते पजा फिर दा सरपंच बंड वास्ते ये मेमरी लेना चौंदा है ये बलाग सम्ती पे जितना चौंदा है आज काल एक नवी में दोड लगी हार एक बंदा परदान बनना चौंदा जे होरता कुछ बने नहीं आज तक गुरु साहिब ने क्या परदान मैं ते नू बनावाता गल चंगी तू आप ना बनी ये थे पंच परवान पंच परदान ते परदान लफज दे अर्थ ने ए पर ते तान दो शब्दा दा जोड है तान दे अर्थ करांगे त्यान परदा अर्थ दूजा जेड़ा आदमी एना महान है कि वह अपना मी त्यान रख सकता है ते दूजियां दा भी त्यान रख सकता है जेदे विचे नहीं समरता आगे जेड़ा एक को समय अपने आपनों मी वेख दा है ते दूजियां मी वेख सकता हूनु कें दे परदान ता ए एक साड़े विच अज दोड बन गी और इन इना नुकसान कीता है वैसे ये थे जब जी सह विच परदान शबद आया है पर तुसी इतियास विच खोज के वेखो सिख इतियास दे विच परदान नाम दी कुछ चीज है ये नहीं कुई आउदा नहीं है सारे इतियास नू पढ़ के वेखलो जिनने तार में परणे इतियास दे गरंथ ने कि ते लिखे हो आई भी फलानी तर मिशाला दा फलाना परदान सी ये लफज हुन चले आया ता हुन ते वैसे विजड़े नहीं बन दे उना नू कई लोग कें दे जी मैं साबका माँ साबका यानि के मैं पहला के दे परदान ने आँ कुछ ये जी कर दो कहें दे पहले जनम में चुँआंगे पर ना जरूर ना लोना है ता इस परविर्ती ने की किता इस परविर्ती ने थोड़ी थोड़ी दूरी ते गुर्दवारे खड़े कर देते कीती है कि मारत खड़ी के ना है साड़े आज परबंदां दे विच जड़ा निगार आया है गुर्दवारें दे विच गिरावट आई ये उदा एक ये भी बहुत बड़ा कारने जादे गुर्दवारे बहुते गुर्दवारे थां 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 ते गुर्दवारा इनी मायादी दुरवरतों में हो वो थे तेन चार चीजा जरूरी होने हैं चाहे दियां गुर्दवारा बने था नहीं ते बनावन दे इजाज़त नहीं देनी चाहे दे एकता हो थे लंगर चलना चाहे था चोवी केंटे जरूरी है जे किसे ने परदान बनना है गुर्दवारा बनावना है ते ए परबंद कर पहिला यह नहीं योगता है उदे कुड़ते लंगर चलाए चोवे केंटे फिर उधे जिड़ा गरीब आदमी होंदा बिमार होंदा उन्हों दौई भी चाहिए दी उधे दौई दा परबंद भी होना चाहिए दा उधे फिर किसे ने रात कटनी है ते सो दो सो आदमी वास्ते कमरे भी चाहिए देने उस थांते हैं ओधी कंडिशन है गुर्दवारे दी जिन गुर्दवारा सी कहने हैं फिर उस थांते दो में वकत कट तो कट सवेरे शाम चार चार केंटे केलतन होना चाहिए दा ते कथा उनी चाहिए दी हैं फिर उते एक लाइबरेरी भी उनी चाहि दी इस सारी हैं चीज़ां गुर्दवारी दा आंग ने तां उस थां ते इस टांग दे नाल कोज कैम्प भी उने चाहिए जिना विच शिखी बारे गुरू गुरंद साहिब जी विच की क्या है वो दे बारे समझाया जाए निरी निजी तोर्द तां ए सारे गुर्दवारी दे आंग ने तां गुर्दवारे नू सिर्फ वरती ये जदो वसी परदान की वास्ते तां ए कोई कॉई काउम दा पढा नहीं कर रहा है काउम दी बेड़ी वेच बटे पॉन वाली गल है कोई प्रबंद ही नहीं हो चीजां तां है ये नहीं हो थे जिड़ियां नहीं शपे फिर सत्कुरा ने अगे बचन कीते केंदे पंचे पावें दर गह मान मान इज़त ऐसे पंच लोका नू यड़े अकालपुर्ख वैगरुवलों चुने जांदेने रब्दी दरगा दे अंदर उना नू मान मिलदा है सत्कार मिलदा है ये तों दा सत्कार होर ची लोक ये भी केंदेने भी ये साकत बड़ा सी गल्त बड़ा सी पर उते जाके भी कहना पहिंदा है भी ये बहुत महान व्यक्ति सी एक किमे दा समाज दा ताना बढ़ा है कि पता है भी सब कुछ गल्त है फिर उनू ठीक भी कहना पहिंदा पर सत्कुरा ने बचन कीता कैन जाके आवेगी भी एकाउन है वेख्या जाएगा इतिता पड़दा चलेगा इतिता तरीका है जे कि दे सिद्धा ओथो लाइब हो जाए ना सिद्धा पता लग जाए भी ओथे की हो रहा है इस बंदे दे नाल जिन्वे थे असी बहुत महान कह रहे हैं जहां यहों कह लिए आ अपां सारे चोरां उस मामले वेच ओदे नाल जीवन सेमत है नी साड़ा ओ कामसी कार नहीं रहे फ्रेवदी दुनिया होगी सारी चूठा प्रपोगंडा हो गया सारा जिद्धर हवा चल दी सारे चज़ लादें देने सब ग्यान विग्यान वेची रुड़या जा रहा है इस करके हजूर केंदे ने पंचे पावें दरगय मान जिनना नू गुरु वलो सतकार मिलदा है उना नू किसे मैडल दी जरूरत नहीं उना नू किसे अजैब कर विच फोटो लवाउन दी कोई प्रवा नहीं है जीवन है अपना जिनना गुर सिखा ने कुर्बानिया कीतिय ने पहला सेवा कीती है कुर्बानी कीती तर मुनू कमाया है केड़े उना नू मैडल दिते गए अज चमकता है ना मुना दा सारें दा किने दिता सी मैडल होनता सिखी थोड़े जा लोकां देया था वेचा आगई आपी सिख आपी चोर ते आपी कुती ना उपाउंके ते च चोर चोरी करी जाए सब कठा हो गया देण वाले भी ओ ते लेण वाले भी ओ इस करके सत्कुरा ने क्या के पंचे पावें दर गय मान पंचे सो हैं दर राज हान अकाल पुरुख दे दर ते ओ जिड़े हन ओ दे दर ते सोन दे हन चंगे लगदे हन परवान कर ले जान दे हन पर उना दा एक गुण बियान कीता कहन लगए पंचा का गुर एक त्यान उना पंचा दा जीवन के में दा जड़े चुने गए उना दा जड़े त्यान है एक शब्द गुरु बिच ठिकिया होया है पंचा का गुर एक त्यान उना दा त्यान एक शब्द विच शब्द गुरुदे विच लेन ओगया परवान होगया अगले जड़े शब्द ने इस पोड़ी दे उदे विच जे को कहे करें विचार करते कह करने नहीं सुमार एथ हुझ जब जी सहब्दा एक विशा सुमापत अगला नमा खोल जान दी ए सारा जड़ा अगे आवेगा ए पंच परवान होए बंदे दी प्रस्तिती है कि वो की की वेखदा है एतों तक ते कमाई सी ना एतों तक कालना की ती गई सी पंदरा पौड़ियां दे अंदर होन जदों कमाई करके कोई परवान उन्दा है ता उस व्यक्ति दी जीवन दी वेखण शक्ति दुमां लोका नल जुड़े जान दी एदर भी वेखदा है ओदर भी वेखदा है इस करके जदों ए अवस्था हों दी ए ते बंदा बेचफास जान दा है जे ते ओदर वेखदा है ते एदर सच बोले ते ए नहीं परवान कर दे एदर वाली गल उदर जाके भेगदा थे उथे चल दी कोई नी ये सारा पखंड दे सदा है करे कियो ता कबीर जी ने थुए क्या सी हमुझ जो भुजा भुजणा पूरी परी बलाए केंदे बलाग अलविच पैगी आ जो कुछ असी करने आ ना फलाना जी बहुत महान सी फलाना ऐसी हो केंद है मैं अगले पास से विख्या सारे टंगे हो इन्हें पुठे करके ओथे कोई नहीं महानता है ओथे होर किसे चीज दी जहां चो रही कोई नहीं पुछदा है सारा को जो थे ओथे सिर्फ अवर करतूत सगली जम डाना है गोबिंद पजन बिंद तेल नहीं माना है ओँ कहें अगला जिड़ा हिस्सा है जे को कहे करें विचार जे कोई बंदा बहुत ही ता चुपी कर गए बहुत यादी हालता है हो गए कि जिसनों तुं जाना है सोई जाना है जिननों जणाया होने जान लिया माराज ओपिर करदा किये कहन लगए कुछ नहीं करदा हर गुन साथ ही जाक वखाना है वो दुझे कहें दे भी यह लू की हो गया बार बार यह कही जान दा बूली जान दा बासो कही हो जान दा वो सुनु जापदा है पर ठोड़े जा लोक जिनना बारे क्या है कि जे को कहे फिर दोड़े कोज बंदे चुने होई विर ले जाए एक खत्रा मुल ले लें दे भी कैए कोज ना कोज बिचलो पता है कि टांकता होना पहना है बिआफ़ ओदर दी गाल दर कहनी ओदर कहनी बड़े उखी गलः ओजागी जे को कहे करें विचार करते के करने करने दा मतलब ओडियां छेडियां जेडियां नहीं समार अना दा कोई समार नई, कोई अंत नई अगे सारा कुझ आएगा तोल तरंदया का पूथ संथोग था परखिया जिनसूद तरती पताल अका श्किना कुझ केते पवन पानी ए सारी गल अगे चलेगी हजूर एसे तरह किरपा करन आउन बाली समय विच आप जुड़ सकीए एक दो मिन्ट वास्ते गुरु शाबनना जुड़िये फिर सुमापती है वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु